जब भी मैं कुछ अपने लिए अच्छा सोचूं ना, उस दिन है ना पक्का उल्टा होगा। मैं एक दिन पहले रात को सोच के सोई थी कि जल्दी जल्दी उठ जाऊंगी क्योंकि आज अंश के स्कूल में पीटीएम मीटिंग है और मुझे और अंश के डैडू को और अंश को तीनों को जाना होगा। तो मैंने सोचा कि पाँच बजे उठ जाऊंगी, वैसे भी कल अंश का स्कूल है, बस मीटिंग होगा और अंश चला आएगा। तो पाँच बजे उठूँगी, घर का फटाफट सब काम करके खाना वाना बना के तब जाऊँगी, मीटिंग अटेंड कर लूँगी। तो उतना ही जानते हैं गाइज़, मेरे हस्बैंड ने मुझे छः बजे उठाया। मैं बोली कि पाँच मिनट बाद मैं उठती हूँ और उठते उठते मैंने आठ बजा दिया। जल्दी उठा, ये बोले उठो यार आठ बज गया, अंश का मीटिंग चालू हो जाएगा नौ बजे से। तो मैं जल्दी जल्दी गई यार, नहाया तुरंत जैसे तैसे करके नहाया, थोड़ा बहुत घर डस्टिंग किया, नहाया। उसके बाद आके यहाँ पे है ना क्रीम क्रीम व्रीम लगा के और सूट पहन के रेडी हो गई। तो अंश के स्कूल जब भी मैं जाती तो सूट ही पहन के जाती हूँ, साड़ी नहीं पहन पाती हूँ क्योंकि साड़ी पहनने में मुझे थोड़ा टाइम लगता है। तो सूट वूट पहन के रेडी हो गई। उसके बाद हस्बैंड जी भी आए, जल्दी जल्दी नहाए। ये सूट गाइस दो तीन साल तीन साल पहले का है, रखा हुआ था, लेकिन आज मुझे मन किया कि मैं पहन लूँ ये सूट। कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा है। तो उसके बाद से फिर मुझे अंश को कुछ खिलाना था, क्या खिलाऊं क्या ना खिलाऊं, क्योंकि बनाई भी नहीं थी कुछ। आज हस्बैंड का मंगलवार का व्रत था तो समझ में नहीं आ रहा था। तो मेरे फ्रीज़ में है ना अक्सर दही मैं जमा के रखती हूँ, तो दही चूड़ा मैंने खिलाया और थोड़ा सा खुद चार पाँच चम्मच खाया, अंश को खिलाया। दही चूड़ा एक ऐसा खाना है ना कि आप बिना बनाए खिला सकते हो किसी को भी, बहुत हेल्दी होता है और बहुत पेट भी भर जाता है, पूरा पेट फुल हो जाता है, पेट भी ठंडा रहता है। हम बिहारियों का सबसे पसंदीदा खाना है, ठीक है। उसके बाद मैंने खिलाया, उसके बाद हमें है ना इसके पापा जल्दी जल्दी रेडी हो गए। तो गाइस आज मुझे इतना थकान हो रहा था, स्कूल से आने के बाद इतना थकान हो रहा था। मेरे पति है ना मुझ, मुझे ना कम से कम यहाँ घर छोड़ के और ऑफिस जाने के बाद सौ बार भी कॉल किए होंगे, उन्हें कोई काम था, कुछ पेपर वेपर मांगना था, लेकिन मैं इतना गहरी नींद में सो रही थी, आदत अब ख़त्म हो गया स्कूल स्कूल जाने का, इतना गहरी नींद में सो रही थी। आज मैं खुद को टाइम नहीं देती ना तो पक्का मैंने क्या सोचा था ना, एक रूम रूम में है ना मोबाइल छोड़ दिया था, बिना मोबाइल ले लिए और दूसरे रूम में जाके अंधेरा करके पर्दा वर्दा खींच वोच के सो गई थी, पंखा चला के। इतना सुकून का नींद आ रहा था सच में गाइस। कभी आप ट्राई करना, सब चीज़ से मोह माया ख़त्म करके मोबाइल वोबाइल टीवी वूवी और जाके अकेले रूम में है ना टाइम स्पेंड करोगे ना तो बहुत मज़ा आएगा, बहुत मतलब एकदम आँख बंद करके बस अपने आप को टाइम देना, सोना, सो के उठना तो देखना कितना फ्रेश महसूस होता है। तो यहाँ पे हम लोग रेडी होके स्कूल पहुँच गए।
पहुँचने के बाद स्कूल अंश का क्लास व्लास में गए, थोड़ा देर मज़ा आया, सर वर से बात किया, उसके बाद घर वापस आने के आन, आ गए। रास्ते में सब्जी वब्जी लिया, उसके बाद से भूख लगा था तो अंश के डैडू बोले कि अब क्या खाना बनाओगी, जलेबी ले लो, पूड़ी कचौड़ी ले लो।